तो दोस्तों देखें फिलाल जो मैं आपको प्रॉपर्टी दिखा रहा हूँ यह 50 गज में बनी हुई इन्वेंट्री है काफी सांदार देखें फ्रन्ट एलिवेशन आप देख सकते हैं काफी सांदार आपको फ्रन्ट एलिवेशन मिल जाता है और हाइवे के बिलकुल नजदीक एनेच नाइन्टीवन हाइवे से बरी हुई सोसाइटी के अंदर आपको यह छोटी सा मकान बहुत ही प्यारा जिसमें आपको पक्की रेजिस्ट्री विद मूटेशन के साथ आपको प्रोपर्टी मिलने वाली है पचास गच का मकान है मात्र 24 लाख रुपे में आपको यह मिल जाता है जिस पे आपको 80-85% तक का फाइनेंस भी हो जाएगा दोस्तो टोटल इसमें दो रूम मिल जाते हैं दोस्तो यह देखिए इसका यह बाहर का रूम आपको हैं पर मिल जात है दोस्तो यह देखिए कुछ इस तरह का बाहर का रूम आपको देखने के लिए मिल जाता है काफी सांदार यह प्रोपर्टी बनी हुई है अभी अंडर कस्ट्रक्शन में हैं जैसी कंप्लिट होती है तो है हैंट्टो एंड्ट सेल भी हो जाएगी दोस्तो आप देख रहे सांदार आपको नीचे भी काफी अच्छा स्पेस बॉक्स लगा के मिलने वाले हैं तो दोस्तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हाइवे के नजदीक भी है दूसरा जिन भायों का बजट कम है उनके लिए काफी सांदार यह प्रोपर्टी होने वाली है पकी रिजिट्री पक देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों यह देखे काफ़ अच्छा साइज आपको देखने के लिए मिल जाता है उपर भी आप देखेंगे इस्टोर वूम आपको काफ़ अच्छा मिल जाएगा और एक अलवेरा भी आपको बनाकर दी जा रही है इसमें कुछ इस तरह का तो दोस्तों इसमें टोटल आपको दो रूम देखने के लिए मिल जाते हैं एक बाहर गैस्टूम हो गया यह आपका बैड रूम मिल जाएगा दोस्तों किछिन में भी आप इस्पेस देखिए काफी अच्छा इस्पेस और चौक भी देखिए किछिन के सामने वासरूम में भी आपको जीने में भी देखने के लिए मिल जाएगा एक बार में उपर से आपको वर्वी दिखा देता हूं बरी हुई सोसाइटी के अंदर आपको यह पचास गज की इंवेंट्री मात्र 24 लाग रुपे में आपको मिल जाती है जिस पर आपको 80-85 पर्षंट तक का फाइनें अबर मैंने आपको डिस्कस्म में डाल दिया है वहां से आप कॉंट्रेट कर सकते हैं और विजिट प्लान कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया ओल लेड़ी यह लालकुए गाजियावाद में प्रोपर्टी पड़ती है लालकुए से एनेच निटीवन से मात्र 200 मीटर सांदर आपको यह प्रोपर्टी मिल जाएगी पचास गच की इन्वेंटरे काफी सांदर यह बनी हुई है जिस पर आपको 80-85 परसंट तक का फाइनेंस भी हो जाएगा और इसी तरह की प्रोपर्टी देखने के लिए अभी तक आपने यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं क झाल